जो कोस्टल यहां पर टाउन है यह देख लेते अभी यह एक्जाक्ली यह कोस्टल विलेच टाइप नहीं है यहां पर भी यह सब जो कोस्टल बिजनिस होते है जो फिशरी इस रिलेटर तो इसके सेक्शन्स है यहां पर छोटे के स्टोरेज सेक्शन्स कोल्ड स्टोर फिश को रखने का जो जगा है एंड स्टोरिंग के लिए वह सेक्शन है कि यहां से पता नहीं लगेगा कि कैसे यहां से एक छोटा सा चोटा सा गली जाता है पानी की तरफ देखते कि यहां पर इसे कुछ व्यू मिलता है तो वह पी प्राइविट नहीं है कि यह नहीं है तो वास्को का जो मार्केट सेक्शन था उससे opposite side पे है वास्को का railway station वास्को दा गामा यह है वास्को गोड का railway station तो यह नाम पड़ा था यह जो section का वो है from the Portuguese explorer वासको दागामा तो यह जगे का एक्चुली फुल नाम है वासको दागामा शॉर्ट में वासको इसे कहते है और पूचुगीज एक्स्प्लोरर जो आये थे वासको दागामा वो अराउंड फिफ्टीन हंड्रेड के आसपास यहां पे आये थे तो ही वासको दागामा वो ने एक्चुली यॉरॉप साइड से फिर्स्ट जो थे वाए थे यहां पे एक अच्छा सा इसे मूरियल कहते हैं इंग्लिश में तो यह सी प्रिंसस यह बताया है कि वासको का जो है कैसे है वासको सिटी का लाइफ इन वान पिच्चर है ब्यूटिफुल तो वासको दागामा यहां पे आये थे इंडिया में एंड फिर जैसे यहां पहुंचे थे तीन मैने बाद उनका डेथ हुआ और जो डेथ हुआ था वो कोची में हुआ था जो मैंने लास्ट व्लॉग में जो बताया था आपको एंड वाहां पे उनके रिमेंज भी है जो चर्च मैंने एक्स्प्लोर किया था प्रीविस वीडियो में देख सकते हो और तो यह जो सिटी है वो वासको दागामा के नाम से पड़ा यह गोवा एंड यह भी एरिया पुरा पोचुगीज के हाथ में था उनके कंट्रोल में था और बहुत ही रिसेंट्ली इंग नाइंटीन सिक्स्टीज में एट केम बैक टु इंडिया इंडिया को हैंड ओवर मिला तब ही तक यह एक पोचुगीज आप बोल सकते एक पोचुगीज बेस था तो इसलिए गोवा में आपको जो अर्किटेक्चर मिलेंगे जैसे ओल्ड गोवा सेक्शन है ओल्ड गोवा में आपको भूट सारे पुराने पोचुगीज स्टाइल के बिल्डिंग्स दिखाए द influence होता है बट अभी changes काफी आ चुके है गोवा के lifestyle में पहले के जो colonial जो system था वो दीरे दीरे यहां पे उसका जो presence है और जो culture है दीरे दीरे वो कम होते जा रहा है तो यह एक wine shop है गोवा में अगर मैं आया हो तो एक वाइन शॉप का एक छोटा सा आपको गोवा का जो है वो एक दिखाना है पड़े यह आजकल नया आया है हिप फ्लास्क है कि तुम लोग जिदर जा उदर मिलते यह देखो यह मेरे सब्सक्राइबर्स यह हमारे शिप्पे कसीनो कैशियर और मेरे सब्सक्राइबर्स बार बार में को मिल रहे दर ही है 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 पीपल्स ट्राइबलर अब देख्यों यूट्विब ने देख्यों तो यह है काबो दिस इस इस सिमिलर टू मालीबू वाइट रम यह डिरेक्ली आप पी सकते तो यह छोटा सा बॉटल है इसका प्राइस है 150 150 रहा ओके यह यह है लिक्यूर चोकुलेट इसका प्रैस के दिए 350 का है लिक्योर चोकलेट और चोईस है पक्राइस है इस ने तो सेम ब्रांड और यह सिक्स पीस अचा तो यह 12 पीसिस का है लिक्यूर चॉकलेट और यह 6 पीस ठीक है तो देखते हैं यह ले लेते हैं करता हूँ दीमा का अनी एक बियर प्यादा हूँ ते आल्टरा नहीं? किटे हैं? 10 पुलिंग किटे हैं? 85 किटे हैं? जा बडवाइजर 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 पांटना नहीं? यह पांटना तो पांटना तो यह नवगे लिए विजए नहीं? फ्रांसिस your K analogy I am going to try добавable beer from leaver after a long time it's been many years that i have actually come here in Warsaw I do not have a proper place to have this so I just found a small section which is near the railway station आफ्टर आल देट वॉक अमेजिंग तो मार्केट का एक और सेक्शन आया है और मुझे बेकरी आइटम ट्राइ करना था बिफोर आ एक्चली इत लंच तो यह है गोल्डन बेकर्स वासको स्टेशन के पास एक छोटा मार्केट पड़ता है वही है यह डेयर यह मुफिन्हें तो मुफिन्सजें है यह शेक्निकीसस आइग है इस इस बाया है जाड बाल ना। चिकन पाट्स होट फ्रेश पाट्स पाट्सी अमेजिग पड़ी कॉण्छा मेंसे अभी नहीं होगा बिको सागाने कि आटली के बाद माने की अधनी कि वहांता लाट हाद सब्सक्राय कर लंकर 아aching मैंसे अभी नहीं होगा b départ है थानल पाट्सल तो वह बाद मेंगेग शिल्ग कर दो और तो यह एक शौप है पर काफी काजु काईटम आपको मिलेगा मुझे ये लेना था mix cashew nut we'll try this okay so I was told that I'll get gohan sausages at rodriguez this is rodriguez let's have a look more exotic wines Japanese sutori whiskey 13,550 amazing really different kind of things that we get okay so here we get a gohan sausage guap oak sausage two types of sausages I'll just check 400 400 gram and this is small one 200 gram 280 okay so I think I'll go for this I'll take two of this if you come here to Vasco this is rodriguez it's a wine shop as well as you get frozen items and gohan sausage as well so if you want to take it packed like the seal pack then this is a good place open mostly if you come from the ship then it'll be difficult to go through customs and all those things so it'll be problematic so my suggestion is go for the packed ones so I'll take this and leave from here and then go to Anantashram now